हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी आईटीआई के सप्लीमेंट्री स्टूडेंट हैं, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। लास्ट मौका जो है आप लोगों को दिया जा रहा है, इसके बाद जो है कोई भी मौका एग्ज़ाम्स नहीं होने वाली है। सभी स्टूडेंट के जो है एडमिशन वो रद्द किए जाएंगे। फाइनली डीजीटी ने डिसाइड कर लिया है। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जिनके एडमिशन को रद्द कर दिया जाएगा और उनको एग्ज़ाम बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा, क्योंकि वो सभी स्टूडेंट जो है इतनी ज़्यादा लापरवाही बरत रहे हैं इस एग्ज़ाम में भी, तो उनको आगे के एग्ज़ाम भी नहीं देने को मिलेगा, क्योंकि अब जो है कोई भी मौका आप लोगों के पास नहीं है परीक्षा देने का। आप लोगों को जितने भी मौके मिले थे एग्ज़ाम्स को लेकर के आप लोगों ने गंवा दिए हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कि आखिर क्या-क्या समस्याएं हैं और कौन-कौन से स्टूडेंट को इसमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान होने वाला है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से हमेशा मिलती रहेंगी। सबसे पहली चीज़, सबसे पहले नीचे कमेंट में आप लोग ये ज़रूर बताइएगा कि आप लोग जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, आप लोग ये परीक्षा जो है देना चाहते हैं या फिर चाहते हैं कि ये परीक्षा कैंसिल हो जाए। सबसे पहले पॉइंट की हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए, जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, फर्स्ट पॉइंट ये है कि आप लोगों को जो है बता दें कि एडमिशन को रद्द किया जाएगा अगली परीक्षा से, ठीक है, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं इस बार आप लोग तीसरी परीक्षा दे रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट मैं आप लोग को बताऊंगी, फिर सेकंड, फिर थर्ड, ठीक है। तीनों पॉइंट आप लोग को सुनना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना वीडियो को, पूरी वीडियो सुननी है तभी आप लोग को अच्छे से समझ में आ पाएगी। पहली पॉइंट ये हो गई, हो सकता है कोई एक पॉइंट आपको पहले से पता हो, लेकिन फिर भी सभी पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा। पहली पॉइंट ये हो गई कि जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोगों के पास ये तीसरा मौका था, है ना। एक बार आप लोगों ने रेगुलर एग्ज़ाम दिया, दूसरे बार आप लोगों ने सप्लीमेंट्री दिया, तीसरा बार आपने फिर से री सप्लीमेंट्री दिया, ठीक है। यानी कि तीन बार आप लोगों के एग्ज़ाम ये हो रहे हैं, ठीक है। ये जो अभी एग्ज़ाम हो रहा है या फिर जो होने वाला है ये तीसरा है। आप लोग के पास सिर्फ और सिर्फ एक मौके और हैं, ठीक है, ये चौथा, ठीक है। इसके बाद आप लोग के एग्ज़ाम वैसे भी नहीं होने वाले हैं, आप लोग के एडमिशन वैसे भी रद्द होने वाले हैं, ठीक है। एक ही मौका है, इस बार यदि आप पास नहीं होते हैं तो फिर एक ही मौका है आपके पास। ये एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, कोई भी नहीं जानता है, क्योंकि ये लास्ट और आखिरी उम्मीद होगी आप लोग के पास परीक्षा पास होने के लिए, आईटीआई पास होने के लिए, ठीक है। इसके बाद आप लोग के पास कोई भी मौके नहीं मिलेंगे पास होने के लिए, और उसके साथ साथ आप लोग के एडमिशन को ही रद्द किया जाएगा। आप लोग फिर से एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। अगर आप फिर से आईटीआई कोर्स करना चाहेंगे तो आप लोग को आईटीआई में एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है।
तो आप लोग कहिएगा कि मैम एक चांस तो भी है, अगर इसमें फेल हो जाते तो भी एक चांस तो है, कम से कम इसमें उम्मीद बनी रहेगी। बिल्कुल है, लेकिन नहीं भी है। नहीं भी इसलिए है क्योंकि इस बार अभी जो परीक्षाएं चल रही हैं इसमें स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा मिस्टेक कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा गलतियां कर रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो पैसे दे दे करके पास होने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ऐसे लोग हैं जिनको कि पैसे दिए हैं और उनके पास क्वेश्चन पहले से आ चुका है, या फिर बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कॉपी बिल्कुल ही वो ब्लैंक छोड़ के आ रहे हैं, यानी कि खाली छोड़ के आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ अपना नाम लिख दे रहे हैं और वो पैसे दे करके पास होना चाहते हैं। देखिए अब पहला पहली चीज़ें नहीं रही, पहले ये सारी चीज़ें होती थी जो कि स्टूडेंट पैसे दे के पास होते थे या चीटिंग करके पास हो जाते थे और काफ़ी अच्छा खासा मार्क्स भी उनको आ जाता था। अब डीजीटी बदल चुकी है, अब इस तरीके की फ्रॉड वगैरह से जो पास होने का आप लोग सोच रहे हैं ये बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। डीजीटी को जो है आप लोगों को बता दें कि डीजीटी को पता चल गया है कि काफ़ी स्टूडेंट इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं, जिसके कारण ये भी परीक्षा कैंसिल होने के कगार पे है, ठीक है। बहुत ही जल्दी कैंसिल होने के कगार पे है क्योंकि बहुत ज़्यादा धांधली चल रही है, क्योंकि इस बार स्टूडेंट किसी भी तरीके से और हाल में इस बार स्टूडेंट पास होना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि अगर हम नहीं पढ़े हैं तो पैसे दे के कम से कम पास हो जाए, फेल होना बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि उन लोग को भी पता है, स्टूडेंट को भी पता है कि ये लास्ट मौका है उनके लिए, इसके बाद सिर्फ एक मौके बचते हैं, इसका कोई अता पता नहीं होता है। हर किसी को पता होता है कि लास्ट चीज़ों पे कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए इस मौके को गंवाना नहीं चाहते हैं। लेकिन देखिए किसी भी हाल में परीक्षा को आप पास कर लेने से ही सिर्फ नहीं होता है। मान लीजिए आप चीटिंग करके परीक्षा पास हो जाते हैं या फिर किसी को पैसे दे करके आप पास हो जाते हैं, नंबर आपका ज़्यादा आ जाता है, लेकिन आगे क्या होगा, आगे फ्यूचर का आप लोगों ने सोचा है? फ्यूचर में अगर आप कोई प्राइवेट जॉब ही करना चाहते हैं तो फिर आप लोगों ने पढ़ा ही नहीं है तो सिर्फ मार्क्स से आप लोगों को जॉब नहीं मिलने वाला है। जब तक आपके पास नॉलेज नहीं होगा, जब तक आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होगा, तब आप लोगों को जॉब नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट जॉब में भी वो सेम चीज़ें हैं। गवर्नमेंट जॉब में भी आप जाइएगा एग्ज़ाम देने तो आपको टेक्निकल रिलेटेड जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके जो सब्जेक्ट होंगे उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, ठीक है। पहली मिस्टेक आप लोग ये कर रहे हैं। सेकेंड मिस्टेक ये है कि एग्ज़ाम ही रद्द कर दिया जाएगा डीजीटी की तरफ से, क्योंकि डीजीटी जो है के पास ये बातें पहुंच चुकी है कि स्टूडेंट इस बार काफ़ी ज़्यादा धांधली कर रहे हैं, ठीक है। इसमें सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं, बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं जो पैसे ले रहे हैं, ठीक है, पैसे दे रहे हैं। अगर कोई पैसे ले रहे हैं और ये सारे काम करवा रहे हैं तभी तो स्टूडेंट कर रहे हैं। तो सबसे पहले उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है और अगर जो जो लोग के बारे में पता चल रहा है कि जो लोग इस तरीके का काम कर रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है। अगर आप लोग अभी भी सुधरना चाहते हैं तो सुधर जाइए। आसपास के लोग जो इस तरीके के काम कर रहे हैं उनको बोलिए सुधर जाने के लिए, नहीं तो ये एग्ज़ाम ही कैंसिल ही होगा। और कैंसिल होने के बाद एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, लास्ट एग्ज़ाम का तो पता नहीं, ये एग्ज़ाम कब होगा उसका भी अता पता नहीं है।
सभी स्टूडेंट के addmission को ही रद्द कर दिया जाएगा और उनको फिर परीक्षा देने के लिए नहीं मिलेगा। लास्ट मौका जो डीजीटी दे रही है आप लोग को, वो भी मौके आप लोग को नहीं मिलेंगे अगर इस तरीके से आप लोग जो है करते रहे तो, ठीक है। तो आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं प्लीज़ अपना एग्ज़ाम जो है ईमानदारी से दीजिए, ठीक है। हो सकता है इस बार आप फेल हो जाएं तो लास्ट मौके का इंतज़ार करिए, लास्ट मौके में आप पढ़ाई करिएगा। लास्ट मौका जो है आप लोग का वो एक बार अभी एग्ज़ाम देने का है, ठीक है। हो सकता है उसमें काफ़ी लंबा टाइम लगेगा, उतने दिन में आप प्रिपेयर हो जाइएगा परीक्षा के लिए, ठीक है। अगर अभी आप फेल हो जाते तो कोई भी दिक्कत नहीं है, उतने दिन में आप प्रिपेरेशन प्रिपरेशन कर सकते हैं और आप पास हो सकते हैं। लेकिन चीटिंग करके पास करने से कोई फ़ायदा है ही नहीं। और अगर आप लोग पकड़े भी जाते हैं तो आपकी addmission को ही रद्द कर दिया जाएगा, कोई फ़ायदा ही नहीं है। जो भी एक मौका है वो भी आपके हाथ से चला जाएगा। आईटीआई को देखिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड बना दिया गया है, आईटीआई को काफ़ी ज़्यादा ऊपर ले जाने की बातें चल रही है गवर्नमेंट की तरफ से, हमारे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री की तरफ से भी आईटीआई के स्टूडेंट के ऊपर काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है और इन स्टूडेंट को काफ़ी आगे किया जाएगा। तो आगे तभी ये स्टूडेंट जाएंगे जब इन स्टूडेंट का जो है ईमानदारी पूर्वक आप लोग एग्ज़ाम दीजिएगा, अच्छे नंबर से पास होइएगा, खुद से पढ़ के पास होइएगा, तभी आप लोग को जॉब मिलेगी। और गवर्नमेंट भी चाहती है कि हमारे आईटीआई के स्टूडेंट जो है सभी स्टूडेंट को जॉब मिले, तो आप लोग को नॉलेज के ऊपर ही जॉब मिलेगा, है ना, ऐसे तो मिलेगा नहीं। तो आप लोग का क्या कहना है नीचे कमेंट में बताइएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.